नमस्कार विद्यार्थियों, मैं डॉक्टर नवल किशोर आप सभी का एक बार पुनः ऑनलाइन क्लास में स्वागत करता हूँ। आज हम बीए द्वितीय वर्ष की जो तृतीय इकाई है, द्वितीय प्रश्न पत्र की हिंदी साहित्य का इतिहास, उसमें हमने पूर्व कालांश में विद्यार्थियों हिंदी साहित्य के आदिकाल का सीमांकन और नामकरण इन पर चर्चा की थी। आज हम हिंदी साहित्य का जो आदिकाल है उसकी परिस्थितियों पर चर्चा करेंगे। विद्यार्थियों, यदि हम आदिकाल की तरफ बात करें तो आचार्य शुक्ल के अनुसार संवत 1050 से लगाकर विक्रमी से लगाकर और संवत 1375 विक्रमी तक, अर्थात देखा जाए तो महाराजा भोज के समय से लगाकर हमीर देव के समय से कुछ पीछे तक इस काल को मान सकते हैं। और यदि इस काल की विभिन्न परिस्थितियों का आकलन करें तो हम इन्हें अलग-अलग शीर्षकों में विभाजित कर सकते हैं। सबसे पहले इस समय की जो राजनीतिक परिस्थिति है उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। यदि राजनीतिक दृष्टि से देखा जाए तो यह जो युग था युद्ध और अशांति का काल था। सम्राट हर्षवर्धन की मृत्यु के उपरांत उत्तर भारत जो है छोटे-छोटे खंड राज्यों में विभक्त हो गया। गहरवार, परमार, चौहान, चंदेल वंशों के राजपूत राजाओं ने अपने अपने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए थे और राजपूत राजा निरंतर युद्धों की आग में जलते जलते अंत तक खुद भी शक्ति ही क्षीण हो गए थे और विदेशी आक्रांताओं का डट कर मुकाबला करने की स्थिति में वे नहीं रहे। राजपूत शासकों में परस्पर युद्ध किसी आवश्यकतावश नहीं होते थे, कभी-कभी तो केवल शौर्य प्रदर्शन मात्र के लिए भी युद्ध किए जाते थे। भारत की जो उत्तरी पश्चिमी सीमा है उस पर विदेशी आक्रमणों का भय बराबर बना रहता था। आपको पता है कि 10वीं शताब्दी में महमूद गजनी और 12वीं में मोहम्मद गोरी ने भारत को पदाक्रांत किया था। जनता जो है विदेशी आक्रमणकारियों से तो त्रस्त थी ही, साथ ही युद्धकामी जो देशी राजा है उनके अत्याचारों को सहन करने को भी विवश थी। यवन शक्तियों के आक्रमण का प्रभाव मुख्यतः पश्चिमी और मध्य देश पर ही पड़ा। इन्हीं क्षेत्रों की जो जनता है युद्धों एवं अत्याचारों से ज़्यादा आक्रांत हुई। धीरे धीरे समस्त हिंदी प्रदेश में स्थित राज्य जैसे दिल्ली, कन्नौज, अजमेर आदि पर मुगलों का या फिर कह सकते हैं मुसलमानों का अधिकार हो गया।
राजनीतिक परिस्थितियों के आधार पर कहा जा सकता है कि आठवीं से लगाकर चौदहवीं सदी तक का जो यह काल है, यह युद्ध, संघर्ष और अशांति से ग्रस्त रहा। राजाओं में संकुचित राष्ट्रीयता थी। व्यापक रूप से समूचे भारत को एक राष्ट्र के रूप में वे कभी नहीं देखा गया। अराजकता, गृह कलह, विद्रोह और युद्ध के इस वातावरण में कवियों ने भी एक और तलवार के गीत गाए तो दूसरी ओर आध्यात्मिकता की प्रवृत्ति के कारण हठ योग, उपदेशवृत्ति एवं आध्यात्मिकता की बात कही गई। इस प्रकार से आदिकाल की ये राजनीतिक परिस्थितियाँ थी। यदि हम आगे देखें राजनीतिक परिस्थिति के बाद तो दूसरा जो बिंदु है वह है धार्मिक परिस्थिति। यदि इस काल की धार्मिक परिस्थितियों पर हम ध्यान दें तो विद्यार्थियों, इस काल में अनेक प्रकार के धार्मिक मत मतांतर का अस्तित्व हो गया। भारतीय धर्म साधना में उथल पुथल मची हुई थी। वैदिक और पौराणिक धर्म के साथ साथ बौद्ध धर्म और जैन धर्म भी इस काल में अपना प्रभाव जमाने के लिए प्रयासरत थे। राजपूत राजा अहिंसा मूलक जैन धर्म और बौद्ध धर्म में विश्वास नहीं करते थे। उन पर जो है शैव मत का प्रभाव अधिक था। गैडवाल राजा स्मार्त लंबा मतावलंबी थे और मालवा जो नरेश है वैदिक धर्म के अनुयायी थे। वस्तुतः देखा जाए तो समस्त जो उत्तर भारत है उसमें धीरे धीरे शैव मत, बौद्धों एवं स्मार्तों के प्रभाव को ग्रहण करता हुआ एक नए रूप नाथ संप्रदाय के रूप में विकसित हो रहा था। आदिकाल में धार्मिक दृष्टि से हम देखें तो तीन संप्रदायों का हमें विशेष प्रभाव दिखाई देता है, परिलक्षित होता है। वे संप्रदाय हैं सिद्ध संप्रदाय, नाथ संप्रदाय एवं जैन संप्रदाय। बौद्ध धर्म कालांतर में विकृत होकर आपको पता है वज्रयान बन गया और इन वज्रयानियों को ही हम सिद्ध कहते हैं। धर्म की यह विकृत अवस्था थी। धर्म के वास्तविक आदर्शों के स्थान पर अब आचार विहीनता, चमत्कार प्रदर्शन, भोग विलास को प्रमुखता मिल गई। सिद्धों का जो प्रभाव है वो निम्न वर्ग की जो अशिक्षित जनता है उस पर ज्यादा था। वे तंत्र मंत्र, जादू टोना और चमत्कार प्रदर्शन द्वारा सामान्य जनता पर अपना प्रभाव जमा रहे थे। यदि देखा जाए विक्रम की जो बारहवीं शताब्दी है उसमें बौद्धों सिद्धों की प्रतिक्रिया स्वरूप नाथ संप्रदाय का जो है उदय हुआ। जीवन को अधिक से अधिक संयमित और सदाचार के अनुशासन में रखकर परम सत्ता का जो साक्षात्कार है हृदय या घट के भीतर किया जा सकता है। नाथ संप्रदाय के जो प्रवर्तक थे गोरखनाथ ने इसी का प्रचार और प्रसार किया था।
नाथ पंथ में योग पर विशेष बल दिया गया, साथ ही वर्ण व्यवस्था का विरोध और बाह्य आडंबरों का भी खंडन किया गया। भारत के जो पश्चिमी प्रदेश है उसमें भी जो विशेषकर गुजरात में जैन मत का बहुत अधिक प्रचार था। जैन मुनि हैं, वे धार्मिक तत्वों का निरूपण अपभ्रंश भाषा में कर रहे थे। कुछ नाम आपको पता है, स्वयंभू, पुष्पदंत, हेमचंद्र आदि कवियों ने अपनी रचनाओं में जैन राजाओं के संरक्षण में लिखी और बौद्ध धर्म की जो विकृति है उसका प्रभाव भी जैन धर्म पर पड़ रहा था और वह भी अपने आदर्शों से धीरे धीरे दूर हट रहा था। बौद्ध और जैन धर्म में आई विकृति से वैदिक और पौराणिक धर्म में भी धीरे धीरे विकृति आ गई और इस प्रकार से इस काल में हम देखें तो विभिन्न धर्मों के जो मूल रूप है वे लुप्त हो चले थे और उनमें विकृतियों का समावेश हो गया था। जनता के समक्ष अनेक धार्मिक राहें बनती जा रही थी। देशव्यापी इस धार्मिक अशांति के समय इस्लाम धर्म भी भारत का जो दरवाज़ा है वो खटखटा रहा था। यदि यद्यपि हम देखें तो भारत में मुसलमानों का आगमन हो चुका था, किंतु इसका धर्म अभी अपनी जड़ें नहीं जमा पाया था। इन धार्मिक परिस्थितियों के परिप्रेक्ष्य में यह कहना उचित है कि धार्मिक दृष्टि से आदिकाल का जो वातावरण है वो अत्यंत ही दूषित था। जनता असंतोष, क्षोभ, भ्रम से त्रस्त थी। आदिकालीन साहित्य में इसी मानसिकता के अनुरूप खंडन मंडन, हठयोग, वीरता और संग्रह परक रचनाओं को हम देख सकते हैं। धार्मिक परिस्थिति के बाद अगली जो परिस्थिति है वह है सामाजिक परिस्थिति। समाज का तो सबसे बड़ा योगदान व्यक्ति के निर्माण में है ही, इसलिए इससे हम अछूते नहीं रह सकते। राजनीतिक और धार्मिक परिस्थितियों के कारण समाज में भी इस समय विश्रृंखलता आ गई थी। जनता शासन तथा धर्म दोनों ओर से निराश्रित होती जा रही थी। सामान्य जनता शिक्षित थी, जो साधु सन्यासियों के शाप और वरदानों की ओर दृष्टि लगाए बैठी थी। पूजा पाठ, तंत्र मंत्र, जप तप करके लोग दुर्भिक्ष, महामारी और युद्ध के संकटों को टालना चाहते थे। ब्राह्मणों के प्रति इस काल में देखें तो पूज्य भाव में कमी आ गई और वर्ण व्यवस्था के प्रति लोगों का सम्मान भी नहीं रह गया। निम्न समझी जाने वाली जो जातियाँ हैं उनमें से अनेक सिद्ध हो जाते थे, जो कि वेदों के विरोधी थी। समाज में इस समय देखें तो क्षत्रियों का जो है प्राधान्य था। राजपूतों में शौर्य तो था, परंतु वे इसका उपयोग पारस्परिक प्रतिस्पर्धा और संघर्ष में ही ज़्यादा करते थे। वे वंश गौरव एवं अभिमान को लेकर गृह कलह में ही उलझे हुए रहते थे। यदि स्त्रियों की बात करें तो इस समय स्त्रियों के प्रति पूज्य भाव नहीं था, वे भोग्या बनकर रह गई थी। सती प्रथा को देखें तो इस काल का वह भयंकर कोट थी। तत्कालीन भारत में स्वयंवर प्रथा भी थी, किंतु जो प्राय युद्ध का कारण बन जाती थी और सुंदर राजकुमारियों से बलपूर्वक विवाह करने के लिए राजपूतों में युद्ध छिड़ जाना एक सामान्य बात हो गई थी। राजा और सामंत अंतर्मुखी रंग रैलियों में व्यस्त रहते थे। जीवन यापन के साधन दुर्लभ थे तथा निर्धनता, युद्ध, अशांति के कारण जनता सदैव आतंकित रहती थी। तत्कालीन हम देखें तो रासो काव्य में भी समाज की इन जो रासोन्मुखी स्थिति का है वो पूरा पूरा चित्रण दिखाई देता है। इस प्रकार से इस समय की ये सामाजिक परिस्थितियाँ हमने देखी और सामाजिक परिस्थिति के बाद अगली जो परिस्थिति है वो है साहित्यिक परिस्थिति। आदिकाल में साहित्य रचना की तीन धाराएँ हम देखते हैं बह रही थी। एक और तो परंपरागत संस्कृत साहित्य की रचना हो रही थी, दूसरी ओर प्राकृत अपभ्रंश भाषा में प्रभु साहित्य का सृजन जैन कवियों के द्वारा हो रहा था और तीसरी जो धारा है वो हिंदी में लिखने वाले साहित्यकारों की थी। इस प्रकार से साहित्यिक परिस्थिति के अंतर्गत संस्कृत साहित्य में हम देखें तो पुराणों और स्मृतियों पर टीकाएँ लिखी गई, ज्योतिष एवं काव्य शास्त्र पर अनेक मौलिक ग्रंथों की रचना भी इस समय की गई और इस समय कन्नौज, कश्मीर है संस्कृत साहित्य के केंद्र भी रहे। आनंदवर्धन, मम्मट, भोज, क्षेमेंद्र, कुंतक, राजशेखर, विश्वनाथ, भवभूति एवं श्री हर्ष जैसी प्रतिभाएँ इसी युग की देन है। इस काल में अपभ्रंश प्रमुखतः धर्म की भाषा बनकर रह गई थी और जैन कवियों ने गुजरात में रहकर अनेक पुराणों को अपभ्रंश में नए रूप में प्रस्तुत किया। स्वयंभू, पुष्पदंत, धनपाल, हेमचंद्र जैसे कवियों ने जो साहित्य प्रस्तुत किया है वो अपनी मौलिकता और साहित्यिकता के कारण वास्तव में उच्च कोटि का साहित्य है। देश भाषा हिंदी में भी जनता की मानसिक और भावात्मक दशाओं की अभिव्यक्ति एक वर्ग कर रहा था, जिसे भाट या चारण कवि कहा गया। चारण कवियों की सामयिक आवश्यकता पर बल देते हुए आचार्य शुक्ल कहते हैं, उस समय तो जो भाट या चारण किसी राजा के पराक्रम, विजय, शत्रु कन्या हरण का अत्युक्तिपूर्ण आलाप करता था या रण क्षेत्रों में जाकर वीरों के हृदय में उत्साह की उमंगें भरा करता था, वही सम्मान पाता था। तो इस प्रकार से निरंतर युद्ध के लिए प्रोत्साहन करने वाले एक वर्ग की आवश्यकता थी और चारण है इसी श्रेणी के कवि थे।
जिस प्रकार यूरोप में वीर गाथाओं का विषय युद्ध और प्रेम रहा, उसी प्रकार इन रचनाओं में भी वीर और श्रृंगार रसों की प्रधानता रही है। हिंदी भाषा में रचित इन काव्य ग्रंथों में एक और तो अपने आश्रयदाताओं की अतिशयोक्तिपूर्ण प्रशंसा की गई है तो दूसरी ओर उनके युद्धोन्माद को व्यक्त करने वाली घटनाओं की योजना भी की गई है। इस प्रकार से साहित्यिक परिस्थितियों के बाद अगली और अंतिम हम यदि बिंदु पे जाएँ तो वे हैं सांस्कृतिक परिस्थितियाँ। इस तरफ़ हम देखें तो सम्राट हर्षवर्धन के समय जो भारत है सांस्कृतिक दृष्टि से अपने शिखर पर था। हिंदू धर्म एवं संस्कृति राष्ट्रव्यापी एकता का आधार थी, किंतु कालांतर में मुस्लिम आक्रमणकारियों के आगमन से भारत है धीरे धीरे मुस्लिम संस्कृति से प्रभावित होता गया। इस काल में मुस्लिम आक्रमणकारियों ने अपने संकीर्ण दृष्टिकोण और धर्मांधता की भावना से प्रेरित होकर भारतीय संस्कृति के जो मूल केंद्र हैं, मंदिर, मठ, विद्यालय को नष्ट करने का पूरा पूरा प्रयास किया। हिंदुओं की स्थापत्य कला धार्मिक भावना से ओतप्रोत थी तथा देखी जाए तो अत्यंत उच्च कोटि की थी। और मुसलमान जब उनके मंदिर आदि को देखते हैं तो वे चकित रह जाते थे और संपूर्ण भारत में ऐसे अनेक मंदिरों का निर्माण आदिकाल में हुआ। आबू का जो जैन मंदिर है, खजुराहो का कंदर्पेश्वर पुरी, भुवनेश्वर, वेल्लोर, कांची आदि के जो मंदिर है इसी काल की देन है। मुस्लिम संस्कृति का प्रभाव आदिकालीन हिंदू संस्कृति पर अनेक क्षेत्रों में पड़ने लगा था। उत्सव, मेले, परिधान, आहार, मनोरंजन आदि अनेक बातों में मुस्लिम रंग चढ़ने लगा था। दूसरी ओर हिंदू संगीत कला, वास्तुकला, आयुर्वेद और गणित का प्रभाव है वो मुस्लिम संस्कृति पर पड़ने लगा। यह निष्कर्ष निकाल लेना कि इस दशा में असंगत न होगा कि आदिकालीन भारतीय संस्कृति परंपरा से विच्छिन्न होकर मुस्लिम संस्कृति के गहरे प्रभाव को स्वीकार करती जा रही थी। संगीत की तरफ़ देखें तो संगीत के क्षेत्र में भी दोनों संस्कृतियों ने परस्पर आदान प्रदान पर्याप्त मात्रा में किया। गायन, वादन और नृत्य पर मुस्लिम प्रभाव पड़ रहा था तथा अनेक वाद्य यंत्र सारंगी, तबला, अलगोजा से हिंदू परिचित हो रहे थे। आदिकालीन भारतीय संस्कृति देखें तो निश्चित रूप से रासोन्मुखी थी, पतन की तरफ़ जा रही। इस प्रकार से विद्यार्थियों, ये आदिकाल की जो मुख्य मुख्य परिस्थितियाँ हैं उसके बारे में हमने चर्चा की, जिसमें मुख्य रूप से राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक, साहित्यिक और सबसे अंत में सांस्कृतिक परिस्थितियाँ थी। और इसके बाद अगले कालांश में हम अगले शिक्षण बिंदु पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप सभी का आभार।